हेलो बच्चों and welcome to the wonderful world of economics. Yes बच्चों, हमने स्टार्ट किया है एफ वाई बी कॉम के सेकंड सेमेस्टर का first chapter, that is market structure and perfect competition. अब इस पूरे चैप्टर को हमने सिस्टमेटिकल समझ लिया बच्चों कि जो परफेक्ट कंपटीशन है वो क्या होती है, उसके फीचर्स क्या हैं। इसकी शुरुआत हमने ट्वेल्थ से ही कर ली है, लेकिन इस बार थोड़ा हमने और उसको डीप में ले लिया कि इस परफेक्ट कंपटीशन में एक प्रोड्यूसर कैसे शॉर्ट रन में और लॉन्ग रन में इक्विलिब्रियम पोजीशन इंजॉय करता है। जब हम बात करते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन, तो ये पोजीशन जो है जनरली हर प्रोड्यूसर दो अप्रोचेस से कैलकुलेट करता है। एक है टोटल रेवेन्यू और टोटल कॉस्ट अप्रोचेस और दूसरा है मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट अप्रोच। लेकिन मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट अप्रोच से हमेशा एक प्रोड्यूसर मैक्सिमम प्रॉफिट को एंजॉय करता है। इसके लिए वो हमेशा इक्विलिब्रियम पॉइंट को एक रेस्ट पॉइंट की तरह कंसिडर करता है। इसके लिए अपने फैक्टर्स को हमेशा वेरी करता रहता है, चेंज करता रहता है कि शायद किसी कॉम्बिनेशन पे मुझे अच्छा रिटर्न मिले। तो इस पूरे हमने मार्केट में देखा कैसे एक फर्म हो या इंडस्ट्री हो इक्विलिब्रियम पोजीशन एंजॉय करता है। ओके बच्चों, फिर हमने शॉर्ट रन में भी इक्विलिब्रियम हमने देखा कैसे प्रोड्यूसर्स एंजॉय करते हैं, और उसके साथ साथ हमने देखा कि शॉर्ट रन में जो परफेक्ट कंपटीशन की फर्म्स हैं वो अंडर होमोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के साथ हो या हेट्रोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के साथ हो, कैसे इक्विलिब्रियम पोजीशन को एंजॉय करते हैं बच्चों। इस मार्केट में हमने ऑल the firms जो परफेक्ट कंपटीशन का हिस्सा है उनके प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन लेवल को भी हमने समझा और उसके लिए हमने एक न्यूमेरिकल्स के प्रॉब्लम्स भी हमने सॉल्व करके देख लिए जो कभी-कभी इस चैप्टर में से काफ़ी अच्छी तरह से डिमांडेड होता है। और फाइनली हमने फोर्थ पार्ट में ये देखा कि कैसे जो फर्म्स हैं जो इस परफेक्ट कंपटीशन का हिस्सा हैं वो लॉन्ग रन में विथ होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के साथ इक्विलिब्रियम पोजीशन एंजॉय करते हैं। अब बच्चों इस चैप्टर का फाइनल टच आज देने जा रहे हैं और वो फाइनल टच आपके लिए बहुत easy होने वाला है क्योंकि वो रिवीजन ही होगा, लेकिन क्वेश्चन का एक नया आपको फॉर्म मिलेगा कि इस परफेक्ट कंपटीशन में जो सप्लाई कर्व है उसका नेचर क्या है, किसको हम सप्लाई कर्व कहते हैं, किस तरह से वो एक इस मार्केट में हम कंसिडर करते हैं, जो आज हम सीखने वाले हैं in a very easy way. As you know that simplicity is our main motto. ना इस मार्केट में जो सप्लाई कर्व है उसका नेचर परफेक्ट कंपटीशन में कैसे दिखाई देता है वो भी हम समझेंगे बच्चों। अब हमने पूरा चैप्टर अच्छी तरह से समझ लिया है बच्चों। अब इस सप्लाई कर्व का नेचर अंडर परफेक्ट कंपटीशन में चाहे शॉर्ट रन हो या लॉन्ग रन हो, दोनों में easy है हमारे लिए बच्चों। अब जब हम शॉर्ट रन की बात करते हैं बच्चों, तो हमें मालूम है कि जनरली इस परफेक्ट कंपटीशन में हर सेलर जो है he is a price taker.
जो प्राइस डिसाइड होती है बाय मार्केट फोर्सेस, यानी डिमांड जो है वो सप्लाई कर्व को जहाँ इंटरसेक्ट करती है, जहाँ आपका वो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है, यानी quantity demanded is equal to quantity supply, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, इक्विलिब्रियम पॉइंट। और उसी इक्विलिब्रियम पॉइंट पे आपकी प्राइस जो है वो मार्केट में डिसाइड हो जाती है। ये हम शुरू से करते आए हैं बच्चों। लेकिन जब हम बात करते हैं शॉर्ट पीरियड में, तो जो कॉस्ट है वो डिवाइड होती है दो पार्ट्स में, क्योंकि शॉर्ट पीरियड में कॉस्ट जो है वो स्प्लिट होती है टू टाइप्स में। एक होती है फिक्स्ड कॉस्ट और दूसरी होती है वेरिएबल कॉस्ट। कुछ कॉस्ट विल रिमेन फिक्स्ड जो हम ऑलरेडी पहले भी कर चुके हैं बच्चों, और कुछ कॉस्ट जो है वो वेरी होती है। जो फिक्स्ड कॉस्ट का हिस्सा है वो प्रोड्यूसर चाहता है कि शॉर्ट रन में भी मेरा कवर होना चाहिए, इसके लिए फिक्स्ड कॉस्ट और जब टोटल कॉस्ट दोनों, आ, फिक्स्ड कॉस्ट मिलते हैं तो हमारा बनता है टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट में दो हिस्से रहते हैं, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट। ये दोनों मिला के आपका बनता है टोटल कॉस्ट। अब प्रोड्यूसर को जो टोटल रेवेन्यू मिलता है, टोटल रेवेन्यू मिलता है जब प्राइस इनटू क्वांटिटी जो है मल्टीप्लाई होता है, यानी जो प्राइस मार्केट में डिसाइड हो गई उसके हिसाब से जो क्वांटिटी हम मार्केट में सेल करते हैं उसके बाद जितना टोटल रेवेन्यू मिलता है, क्या उसमें से वो टोटल कॉस्ट कवर होती है? अगर टोटल कॉस्ट कवर होती है यानी प्रोड्यूसर एक अच्छी तरह से अपना प्रॉफिट जो है वो एंजॉय कर रहा है। अब हमने इस मार्केट में सीखा था बच्चों कि प्रोड्यूसर जब भी डिसीजन लेता है कि कहाँ तक मुझे प्रोडक्शन आउटपुट लेवल को कंटिन्यू करता, करना है, यानी इक्विलिब्रियम लेवल मेरा कहाँ होगा, तो पहला पहला हमने कंडीशन क्या देखा था बच्चों कि marginal revenue is equal to marginal cost, क्योंकि हम इसी अप्रोच से देख रहे हैं कि प्रोड्यूसर को मैक्सिमम प्रॉफिट एंजॉय होता है, यानी ये एक बेस्ट इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, marginal revenue must be equal to marginal cost. और दूसरा कंडीशन क्या था कि एम सी कर्व जो है वो कट करेगा एम आर कर्व को फ्रॉम बिलो, वो उसे नीचे से कट करेगा ताकि उसका जो आउटपुट लेवल है प्रोड्यूसर का वो मैक्सिमम हो, जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं फर्स्ट पार्ट में प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन में कि अगर प्राइस फिक्स है जहाँ पे average revenue is equal to marginal revenue, तो हमारा जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व है एक जगह ऐसा था जहाँ पे वो ऊपर से कट कर रहा है, यानी वो फॉलिंग है मार्जिनल कॉस्ट कर्व। यहाँ पे आपका आउटपुट लेवल बहुत कम है, लेकिन प्रोड्यूसर देखता है जहाँ मार्जिनल कॉस्ट नीचे से कट कर रही है वो भी मेरा इक्विलिब्रियम लेवल है, लेकिन यहाँ पे मेरा आउटपुट बहुत अच्छा है यानी मैक्सिमम है।
जब आउटपुट ज़्यादा है, प्रोडक्शन ज़्यादा है, तो he is enjoying a good profit. तो इसके लिए सेकंड कंडीशन ये रहता है। अब जनरली ये दोनों कंडीशन हमने हर मार्केट में देखी बच्चों, परफेक्ट कंपटीशन हो, मोनोपोली हो, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन हो या ओलिगोपोली मार्केट हो, हमने हर मार्केट का इक्विलिब्रियम वन बाय वन करके डिस्कस किया। हर मार्केट में इक्विलिब्रियम की यही दोनों कंडीशंस थी कि M R must be equal to M C और जो एम सी कर्व है वो एम आर को कट करेगा फ्रॉम बिलो। लेकिन जब हमने परफेक्ट कंपटीशन स्टार्ट किया तो उसमें जब हम हेट्रोजीनियस और होमोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के अंदर डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ ऑफ इक्विलिब्रियम को जज कर रहे थे, तो हमने एक कंडीशन शॉर्ट रन में और देखा, और वो ये कंडीशन ये थी कि थर्ड सिचुएशन है जो थोड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन है, जहाँ पे कभी-कभी प्रोड्यूसर अपने आउटपुट लेवल को कंटिन्यू करने का डिसीजन लेता है, और वो डिसीजन ये रहता है जहाँ पे price is equal to average variable cost या टोटल वेरिएबल कॉस्ट। अब ये जनरली पोजीशन होती है, यानी हमेशा प्रोड्यूसर को लगता है कि जो कॉस्ट दो मेरे पार्ट से बनी हुई है कि मैंने कुछ खर्चा फिक्स्ड कॉस्ट पे किया है, लैंड एंड बिल्डिंग पे किया है, मशीनरी पे किया है, मैंने बोरोड कैपिटल लिया है तो इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ, या रेंट में पे कर रहा हूँ, या लाइसेंस फ़ी मैंने पे की है, तो कुछ हिस्सा फिक्स्ड पे मैंने कॉस्ट पे इंकर किया है, और कुछ हिस्सा जो है जब मैं प्रोडक्शन को कंटिन्यू प्रोड्यूस कर रहा हूँ तो रॉ मटेरियल पे, पावर पे, फ्यूल पे, इलेक्ट्रिसिटी पे, या मैं लेबर को वेजेस पे कर रहा हूँ, तो ये जो स्मॉल एक्सपेंडिचर है for producing the goods and services, तो वो वर्किंग कैपिटल पे जो खर्चा होता है वो वेरिएबल कॉस्ट है। अब प्रोड्यूसर जब भी प्राइस डिसाइड करता है तो वो कोशिश करता है ये दोनों कॉस्ट उसकी रिकवर हो फ्रॉम द प्राइस, यानी टोटल रेवेन्यू में वो पूरा का पूरा जो है वो कॉस्ट रिकवर करना चाहता है। लेकिन कभी-कभी मार्केट में सिचुएशन ऐसी होती है कि प्रोड्यूसर कोशिश करता है कि मार्केट जो है वो थोड़ा रिसेशन में चल रहा है, मार्केट के कंडीशंस नॉर्मल नहीं हैं। अब मार्केट में जब ऐसी एबनॉर्मल सिचुएशन है, ऐसी सिचुएशन में हमने देखा था प्रोड्यूसर डिसाइड करता है कि जहाँ तक मेरा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी मिल रहा है ना, रिकवर हो रहा है ना, मैं कंटिन्यू करूँगा। हाँ, अगर मेरा टोटल रेवेन्यू जो है वो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से भी कम हो गया तो फिर मुझे लॉस होना यहाँ पे काफ़ी वो अफोर्ड नहीं कर पाता है, क्योंकि जनरली ऐसा माना गया है क्योंकि जब price is equal to average variable cost, यानी प्राइस कम होते होते वेरिएबल कॉस्ट तक पहुँच जाती है, तो प्रोड्यूसर कोशिश करता है हाँ वेरिएबल कॉस्ट तक इक्वल है तो मैं कंटिन्यू करूँगा, लेकिन अगर मेरा रेवेन्यू वेरिएबल कॉस्ट से भी कम हो गया तो हम इसको बोलते हैं शट डाउन प्राइस, क्योंकि वो शट डाउन प्राइस है, क्योंकि इसके बाद अगर थोड़ा भी अगर उसको प्राइस कम मिला तो he is not recovering the both cost, फिर तो उसका प्रॉफिट जो है वो मिल ही नहीं रहा है, वो लॉस ही लॉस सफ़र कर रहा है, ना वो फिक्स्ड कॉस्ट कवर कर पा रहा है, ना वो वेरिएबल कॉस्ट कवर कर पा रहा है, तो बेटर है वो शट डाउन पोजीशन है। तो चलो बच्चों पहले देखते हैं कि जो सप्लाई कर्व है वो शॉर्ट पीरियड में हमें कैसे दिखाई देता है। चलो बच्चों पहले हम ये देखते हैं, और मैंने कहा ये पूरा रिवीजन है, अगर आपने पहले के ये चार पार्ट्स अच्छी तरह से देख लिए हैं बच्चों तो आपके लिए ये क्वेश्चन पूरा रिवीजन है, यानी complete revision of all the questions. बहुत easy क्वेश्चन है। अब देखो शॉर्ट रन में हम देखते हैं सप्लाई कर्व। चलो सप्लाई कर्व को फुल फॉर्म में लिखते हैं, supply curve in short run. Okay बच्चों, पहले पहले वो देखते हैं हम ए पार्ट। ओके, ये हम देख लेते हैं। अब उसके लिए पहला पहला हमारा काम रहता है एल शेप का हमें चाहिए फॉर्मेट वाई ओ एक्स। यहाँ पे हमें मिलता है आउटपुट यानी क्वांटिटी, और यहाँ पे जब हम देखते हैं तो प्राइस है, कॉस्ट है, और तीसरा क्या आता है बच्चों, रेवेन्यू। ओके, ये हम शुरू से करते आए हैं बच्चों। अच्छा, अब सपोज मार्केट में हम जब सिचुएशन देखते हैं कि सपोज प्राइस है, इस तरह से मार्केट में प्राइस डिसाइड हो गई, ये प्राइस पी डिसाइड हो गई। ओके, अब यहाँ पे जो एवरेज रेवेन्यू है शॉर्ट पीरियड में is equal to marginal revenue, यानी शॉर्ट रन में marginal revenue, average revenue is equal to marginal revenue, ये शॉर्ट पीरियड में डिसाइड हो गया। ओके बच्चों, अब जो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है, यहाँ पे एक प्रोड्यूसर को एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, यहाँ पे एवरेज वेरिएबल कॉस्ट यहाँ पे एक टेंजेंट की सिचुएशन में यहाँ दिखाई देता है। ओके, जो शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट है वो थोड़ा ऊपर है शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट का, यानी ये वेरिएबल कॉस्ट है और ये आपके फिक्स्ड कॉस्ट का हिस्सा है, क्योंकि जो गैप बिटवीन एवरेज कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट के बीच का गैप होता है वो क्या है, फिक्स्ड कॉस्ट। क्योंकि टोटल कॉस्ट बनती है दो कॉस्ट से, एक फिक्स्ड और एक वेरिएबल। अगर वेरिएबल इतना है, यानी इतना जो हिस्सा है वो किसका है बच्चों, वो है फिक्स्ड कॉस्ट का हिस्सा। अब आते हैं हम मार्जिनल कॉस्ट। अब जब हम मार्जिनल कॉस्ट देखते हैं बच्चों, तो सपोज जो मार्जिनल कॉस्ट है जो यू शेप में हमें दिखाई देती है, अब मैंने उसको डॉटेड में ले लिया, सपोज ये है शॉर्ट रन में मार्जिनल कॉस्ट का। ओके, यहाँ दिखाई दिया। अब जब हम देखते हैं कि शॉर्ट रन में जो मार्जिनल कॉस्ट है वो उसने इसको यहाँ टच किया, यानी इस प्राइस लेवल पे जहाँ मार्जिनल कॉस्ट ने एमआर को टच किया, वहाँ पे हम एक स्ट्रेट लाइन यानी एक परपेंडिकुलर लाइन जो है वो डिसाइड कर लेते हैं, यानी क्वांटिटी जो है वो डिसाइड होगी। यानी इस परफेक्ट कंपटीशन में जो फर्म है, एक प्रोड्यूसर है, वो डिसाइड करता है कि ओ पी प्राइस पे I will produce O Q quantity, मैं इतना ही प्रोड्यूस करूँगा, ओ पी प्राइस है। क्यों इतना क्वांटिटी वो प्रोड्यूस करेगा? क्योंकि इस लेवल पे जब वो प्राइस क्या है आपकी ओ पी, ओ पी प्राइस है, क्वांटिटी क्या है बच्चों, वो है ओ क्यू। अच्छा, रिवेन्यू कितना है, टोटल रिवेन्यू, टोटल रिवेन्यू बन रहा है पी ओ क्यू, या सपोज यहाँ पे हमें मिला इक्विलिब्रियम, तो टोटल रिवेन्यू है पी ओ क्यू ई, ये हमारा रिवेन्यू है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो आपका जो प्राइस है वो प्राइस है equal to average variable cost, तो इस कॉस्ट तक वो ओ क्यू क्वांटिटी को ही प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि जो टोटल रिवेन्यू है अगर सपोज इस बॉटम लाइन से कम हो गया, रिड्यूस हो गया, तो आप देख रहे हो वेरिएबल कॉस्ट ज़्यादा है लेकिन उसका रेवेन्यू कम है। यानी अगर वो बॉटम लाइन से थोड़ा भी अगर उसका रेवेन्यू जो क्वांटिटी है वो कम प्रोड्यूस करेगा तो but natural he has to suffer loss, उसका लॉस हो जाएगा। इसके लिए इस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, जहाँ पे average variable cost is equal to price, उसे हम कहते हैं शट डाउन पॉइंट। यानी कभी भी प्रोड्यूसर को डिसीजन ले सकता है कि अगर इससे मेरा आउटपुट कम हुआ यानी रिड्यूस हुआ तो यहाँ पे तो मेरी जो कंडीशन है business की अच्छी नहीं है, इतना रेवेन्यू मैं अर्न नहीं कर पा रहा हूँ कि मेरी कॉस्ट रिकवर हो, इसके लिए बेटर है कि I will shut down my business. तो यहाँ प्रोड्यूसर को डिसीजन लेना पड़ता है। अब सपोज मार्केट में प्राइस बढ़ती है, अब सपोज प्राइस बढ़ी, अब प्राइस बढ़ने से सपोज प्राइस यहाँ इंक्रीज हो गई, प्राइस जो है वो इंक्रीज हो गई पी वन पे। अब प्राइस जब इंक्रीज होती है, सपोज अब पी वन जो है हमारा प्राइस और ऊपर मैं ले रही हूँ, सपोज यहाँ पे पी वन प्राइस, जब ऐसा सिचुएशन हमें दिखाई दिया, अब इस सिचुएशन में क्या है, average revenue one is equal to marginal revenue one, ये हमें सिचुएशन मिला, लेकिन ये भी किस में है, शॉर्ट पीरियड में है। अब इस लेवल में हम बच्चों क्या देख रहे हैं, देखो एवरेज कॉस्ट कम है, यानी यहाँ पर जब हम देखते हैं कि यही जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व है वो इसको यहाँ टच कर रहा है, यानी इक्विलिब्रियम क्या मिला, ई वन, नया इक्विलिब्रियम मिला। अब इस नए इक्विलिब्रियम पे यू विल सी दैट कि एक प्रोड्यूसर क्या देखेगा कि अगर ये नया डिस-, मेरा इक्विलिब्रियम है तो यहाँ पे जब वो परपेंडिकुलर लाइन वो ड्रॉ करेगा परपेंडिकुलर लाइन, थोड़ा मैं डार्क कर रही हूँ, परपेंडिकुलर लाइन जिससे नया आउटपुट Q1 decide हुआ। अब देखो बच्चों, पहले पोजीशन क्या थी? E, अब पोजीशन क्या है? E1। अब E1 position जब हम न्यू इक्विलिब्रियम पे पहुँचे, क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ गई। जब परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस राइज होती है, क्योंकि प्राइस तो आपको मालूम है डिसाइड होती है बाय द मार्केट फोर्सेस। अब डिमांड फोर्सेस और सप्लाई फोर्सेस से प्राइस बढ़ गई। अब प्राइस बढ़ने से जब प्रोड्यूसर देखता है प्राइस बढ़ गई, यानी मेरा एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू बढ़ गया, लेकिन मेरी कॉस्ट वही है। कॉस्ट आपका मार्जिनल कॉस्ट का ऑलरेडी आपको मालूम है, that is short run short run marginal cost का। तो अभी आपको इक्विलिब्रियम मिला E1। अब आप देख रहे हो आपका जैसे ही प्राइस बढ़ा तो आपके प्रोड्यूसर ने उस मार्केट में डिसाइड किया कि I will produce more, मैं ज़्यादा यूनिट प्रोड्यूस करूँगा। अभी आपकी क्वांटिटी बढ़ गई, यानी प्रोडक्शन बढ़ गई। अब जब प्रोडक्शन बढ़ेगी तो बट नेचुरल आपको एडिशनल प्रोडक्शन के लिए एडिशनल कॉस्ट इंकर करनी पड़ेगी। और एडिशनल कॉस्ट यानी कौन सा कर्व बच्चों? आपका ये मार्जिनल कॉस्ट कर्व। ये जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व है, ये marginal cost curve between E and E one, यानी ये जो गैप है ना ई ई वन, यानी is equal to M C curve का हिस्सा, ये जो एम सी कर्व का हिस्सा यानी सप्लाई कर्व जो है, इस शॉर्ट रन में किसको कहते हैं बच्चों? ये कहते हैं कि ये जो हमारे इस मार्जिनल कॉस्ट कर्व का हिस्सा है, जब हम एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के बॉटम लाइन से ऊपर कॉस्ट इंकर करना शुरू कर देते हैं और जब तक हमारी नई प्रोडक्शन लेवल प्रोड्यूस होती है, that is Q one level, उसके लिए जो एक्स्ट्रा कॉस्ट खर्चा हुई that is E E one, ये जो हिस्सा है दिस इज नथिंग, ये जो पूरा हिस्सा है बच्चों ये nothing but it is the supply curve of firm in short period. तो सप्लाई कर्व ऑफ फर्म क्या है? तो सप्लाई हम लिखते हैं, supply curve of firm is its marginal cost curve यानी एमसी कर्व अबव कौन सा पॉइंट है? Above minimum point, minimum point of A V C curve. ये है supply curve. Supply curve of firm जो है वो शॉर्ट पीरियड में क्या है? That is M C curve का वो हिस्सा जो आपके इस ए वी सी कर्व के मिनिमम पॉइंट से ऊपर गया, ये हिस्सा यानी ई ई वन, ये है हमारा एम सी कर्व यानी is equal to supply curve. ये हमारा सप्लाई कर्व है इन शॉर्ट पीरियड, ये शॉर्ट पीरियड में हमारा डिसाइड होता है। तो इस तरह से शॉर्ट पीरियड में हमारा सप्लाई कर्व दिखाई देता है। ये कैसे हुआ? प्राइस पहले डिसाइड हुई ओपी, लेकिन उस लेवल पे एक प्रोड्यूसर सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट ही कवर कर पा रहा था। अब इस वेरिएबल कॉस्ट से प्राइस अगर इक्वल है फिर भी प्रोड्यूसर डिसीजन लेता है I will continue my output, लेकिन अगर उससे कम हो गया तो भाई डेंजर सिचुएशन है, प्रोड्यूसर को लगेगा अरे here I am suffering losses, तो बेटर है अभी मेरी पोजीशन ऐसा है कि I have to shut down my business. लेकिन हाँ, अगर जैसे ही हम देखते हैं कि जो business है वो स्टार्ट करता है फंक्शनिंग आफ्टर दिस पॉइंट, एक इक्विलिब्रियम के बाद उसका फंक्शनिंग स्टार्ट हो गया, क्यों? प्राइस बढ़ गई। जैसे ही प्राइस बढ़ गई मार्केट में उसके रेवेन्यू ज़्यादा गेन होने लगे। जब उसके पास टोटल रेवेन्यू अच्छे मिलने लगे, टोटल रेवेन्यू देखो रेवेन्यू बढ़ने लगा, अभी पी वन प्राइस है तो उसका रेवेन्यू का लेवल देखो ये बड़ा रेक्टेंगल के जो है वो बन जाता है। तो ये P one O Q one E one, पहले छोटा रेक्टेंगल था पी ओ क्यू ई, सिर्फ छोटा रेक्टेंगल था, लेकिन जैसे ही आपका प्राइस बढ़ा तो आपके प्रोड्यूसर का रेवेन्यू बढ़ लगा, बढ़ने लगा। तो अभी उसकी डिसीजन हो गया कि I will produce more quantity, मैं ज़्यादा क्वांटिटी प्रोड्यूस करूँगा ओ क्यू वन। और फिर उसने देखा इतना बड़ा रेवेन्यू उसके हाथ में आने लगा। तो अब जब रेवेन्यू बढ़ा, उसने प्रोडक्शन बढ़ाया तो रेवेन्यू बढ़ा, और उस प्रोडक्शन बढ़ाने के पीछे जो एडिशनल कॉस्ट उसने इंकर की उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, मार्जिनल कॉस्ट। तो वो मार्जिनल कॉस्ट जो एडिशनल कॉस्ट एक प्रोड्यूसर ने इंकर की to produce some more units of output in short run, that is called the supply curve in short run. लेकिन ये सप्लाई कर्व का जो हिस्सा है वो कौन सा कंसिडर करते हैं, जो आपका ई और ई वन है, यानी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का मिनिमम पॉइंट, इससे जो अपवर्ड आपका कॉस्ट का खर्चा हुआ जब तक हम न्यू इक्विलिब्रियम पे पहुँचे ई वन। इसके लिए मैंने क्या कहा, supply curve of a firm is its, is its, ये क्या है आपका, is its the marginal cost curve above the minimum point of average variable cost curve. Okay बच्चों, तो ये था supply curve in short run. अब शॉर्ट रन में इस तरह से प्रोड्यूसर्स ने क्या किया, अपना प्रोडक्शन कैपेसिटी के बारे में डिसीजन ले लिया। ओके, हर एक फर्म है, अभी परफेक्ट कंपटीशन है तो ज़्यादा से ज़्यादा फर्म्स इसमें रहती हैं, ज़्यादा प्रोड्यूसर्स होते हैं, तो हर प्रोड्यूसर ने प्राइस के हिसाब से अपना जो आउटपुट है, प्रोडक्शन कैपेसिटी जो है वो डिसाइड कर लिया। अब इसी में हम देखते हैं कि शॉर्ट रन में एक प्रोड्यूसर जो है वो सप्लाई कर्व ऑफ इंडस्ट्री कैसे डिसाइड होता है। तो चलो हम सेकंड पार्ट देखते हैं, दैट इज बी पार्ट। वो भी easy है बच्चों आपके लिए, ऑलरेडी हम कर भी चुके हैं वैसा।
Let's see B part. B part है हमारा दैट इज शॉर्ट रन में सप्लाई कर्व ऑफ इंडस्ट्री। अब जब हम शॉर्ट रन में देखते हैं तो बच्चों हमें पता है कि इस परफेक्ट कंपटीशन में बहुत सारे प्रोड्यूसर्स जो रहते हैं वो एक इंडस्ट्री में इन्वॉल्व होते हैं। अब इंडस्ट्री में स्पेशली जो फर्म्स हैं वो are producing the same type of commodity. All the firms who are producing the same commodity they are comprises one industry. एक इंडस्ट्रीज के अंदर बहुत सारी फर्म्स आ जाती हैं जो सेम प्रोडक्ट्स को वो प्रोड्यूस करती हैं। अब जब हम शॉर्ट पीरियड की बात करते हैं बच्चों, तो जनरली शॉर्ट पीरियड में नंबर ऑफ फर्म्स चेंज नहीं होते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, जितनी भी फर्म्स हैं उन्होंने जो डिसाइड कर लिया आउटपुट उनको एडअप कर लेते हैं हॉरिजॉन्टली। अब जब हमें यहाँ पे डायग्राम में दिखाना है बच्चों, तो what I will do, I will take only example of two industry. मैं दो, सॉरी, दो फर्म, मैं फर्म दो ही लूँगी। फर्म ए, यहाँ पे आ रहा है आपका प्राइस और यहाँ पे आया आपका आउटपुट, और वैसे ही next that is firm B, Y O X L का फॉर्मेट इन फर्म बी। अब जब ये दोनों प्लस हो जाएंगे, इनके जितना भी आउटपुट उन्होंने प्रोड्यूस करने का सोचा है यानी सप्लाई करने का सोचा है, वो बनता है सप्लाई ऑफ इंडस्ट्री। वो इंडस्ट्री का सप्लाई बनता है, यानी ए फर्म और बी फर्म दोनों का प्लस होता है बच्चों, तो वो प्लस होके बनता है टोटल। ये भी आपका सेम वाई ओ एक्स, यहाँ पे हम लेते हैं आउटपुट और यहाँ पे आता है आपका प्राइस। ओके ना, अब जब हम फर्स्ट ए फर्म की बात कर रहे हैं, अब फर्म ए ने जो अकॉर्डिंग टू प्राइस प्रिवेल थी मार्केट में, उसके हिसाब से उसने डिसाइड किया, या नाउ यू नो दैट कि जो सप्लाई कर्व, this is the supply curve, लेकिन ये सप्लाई कर्व है किसका, ए फर्म का। इस ए फर्म ने सोचा है कि I will produce this much quantity. जैसे जैसे प्राइस आपको मालूम है बढ़ता है तो supplier is ready to supply more quantity. इसके लिए सप्लाई कर्व इज स्लोपिंग अपवर्ड, और उसका स्लोप क्या होता है बच्चों, पॉजिटिव होता है। क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ेगी तो सप्लाई बढ़ेगी। अब जनरली आपको पता है कि जैसे ही प्राइस बढ़ता है, सपोज अगर प्राइस हमने देखा कि मार्केट में पी था, तो उसने क्वांटिटी का डिसीजन लिया क्यों, लेकिन जैसे ही मार्केट में प्राइस जो है वो पी वन हो गई तो इस ए फर्म ने सोचा नहीं अभी मैं ज़्यादा क्वांटिटी को प्रोड्यूस करूँगी, इसके लिए supply curve of industry A जो है इट इज़ स्लोपिंग अपवर्ड। अब ये ए फर्म का सप्लाई कर्व था। अब वैसे ही हम देखते हैं सप्लाई कर्व ऑफ, ये भी सप्लाई कर्व है लेकिन ये बी फर्म का है, ये बी फर्म का सप्लाई कर्व है जो स्लोपिंग अपवर्ड है। अब बी फर्म, बी प्रोड्यूसर ने अपने प्रोडक्शन कैपेसिटी के हिसाब से अपना डिसीजन लिया कि किस तरह से मैं कॉस्ट इंकर कर रहा हूँ और कितनी आउटपुट मैं प्रोड्यूस करूँगा। अब जो इंडस्ट्री का सप्लाई कर्व है वो क्या होगा, इन दोनों सप्लाई कर्व को हॉरिजॉन्टली एडअप होगा। जैसे से फॉर एग्जांपल कि जो फर्म ए है वो सोच रहा है कि मैं 200 यूनिट्स प्रोड्यूस करूँगा, ओके, और जो फर्म बी है वो सोच रहा है कि मैं 300 यूनिट्स प्रोड्यूस करूँगा, यानी ए और बी का मिला के इंडस्ट्री में कितने यूनिट्स प्रोड्यूस होंगे, दैट इज़ 500। तो इस तरह से जो आपका ये है that is supply curve of industry, ये हमें इंडस्ट्री का सप्लाई कर्व दिखेगा। तो ये शॉर्ट रन में सप्लाई कर्व का इस तरह से बिहेवियर हमें दिखाई देता है। एक्स एक्सिस पे क्या दिखाई देता है बच्चों, आउटपुट जो हर फर्म प्रोड्यूस करता है। वाई एक्सिस पे हमें क्या दिखाई देता है, प्राइस, किस प्राइस पे वो कितना प्रोडक्शन के यूनिट्स को वो प्रोड्यूस करेगा। तो हर प्रोड्यूसर ने अपने हिसाब से डिसीजन लिया, हर एक की प्रोडक्शन कैपेसिटी अलग-अलग है as per the capital investment, उन्होंने डिसीजन लिया, लेकिन सप्लाई कर्व तो सप्लाई कर्व है स्लोपिंग अपवर्ड, क्योंकि प्राइस बढ़ता है तो सप्लायर जो है he is interested, he is willing to supply more units of commodity, तो वो ज़्यादा सप्लाई करता है, इसके लिए उसका पॉजिटिव स्लोप है। तो जो आपका supply curve of A firm है उसमें हम हॉरिजॉन्टली ऐड करते हैं supply curve of firm B, और दोनों जब ऐड होते हैं तो सप्लाई कर्व ऑफ इंडस्ट्री यानी ए प्लस बी दोनों की सप्लाई को हम ऐड करते हैं तो हमें मिलता है इस तरह की पोजीशन। ओके बच्चों, तो ये हमें दिखाई दिया सप्लाई कर्व का नेचर शॉर्ट रन में भी और फिर हमने इंडस्ट्री में भी डिस्कस कर लिया। ओके, फर्म का भी देख लिया, इंडस्ट्री का भी हमने देख लिया। अब बाकी बचा हमारा लॉन्ग रन, यानी तीसरा पोजीशन हम देखेंगे कि हमारा इस लॉन्ग पीरियड में जो सप्लाई कर्व है वो कैसे दिखाई देंगे। चलो आखिरी हिस्सा, ये भी आपके लिए पूरा रिवीजन है बच्चों, क्योंकि हमने किया था लॉन्ग रन में जो परफेक्ट कंपटीशन है उसमें फर्म्स कैसे इक्विलिब्रियम पोजीशन एंजॉय करती हैं अंडर होमोजीनियस यानी आइडेंटिकल कॉस्ट कंडीशन और हेट्रोजीनियस यानी डिफरेंशियल कॉस्ट कंडीशन। तो हमारा सी पार्ट जो हमें इस क्वेश्चन में दिखाई देता है वो कम हमें क्या दिखाई देता है, that is supply curve In long run. अब हम लॉन्ग रन में देखेंगे बच्चों। अब देखो ये भी easy है, पूरा रिवीजन है और ये क्वेश्चन स्पेशली मैंने लास्ट में लिया क्योंकि पूरा रिवीजन है। अब देखोगे पूरे जितने भी हम लोगों ने पार्ट्स कवर किए हैं उनमें ये सब पॉइंट्स आपकी हो गई हैं, सिर्फ उसको हम रिवाइज कर रहे हैं। अब आपने देखा होगा फोर्थ पॉइंट में मैंने जो फोर्थ हमारा जो पार्ट था, सेशन था, जिसमें इस परफेक्ट कंपटीशन में हमने डिस्कस किया कि कैसे फर्म्स जो हैं लॉन्ग पीरियड में विथ आइडेंटिकल कॉस्ट कंडीशन और हेट्रोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के अंदर इक्विलिब्रियम की पोजीशन इंजॉय करती है। अब बच्चों जब हम लॉन्ग पीरियड की बात करते हैं तो लॉन्ग पीरियड में क्या होता है, सब कॉस्ट क्या हो जाती है, वेरी हो जाती है, क्योंकि इसमें कॉस्ट शॉर्ट पीरियड की तरह फिक्स्ड और वेरिएबल में स्प्लिट नहीं होती है। यहाँ पे आपकी फिक्स्ड कॉस्ट नहीं, सब कॉस्ट वेरिएबल हो जाती है, क्योंकि लॉन्ग पीरियड में प्रोड्यूसर के पास इतना प्लेंटी टाइम होता है कि वो कोई भी अगर वो बदलाव चाहता है अपने कॉस्ट में या अपने प्रोडक्शन में या अपने फैक्ट्री के साइज़ में, प्लांट के साइजेस में, तो वो बदल सकता है। तो लॉन्ग रन में हर कॉस्ट क्या हो जाती है, वेरिएबल हो जाती है। और प्लस सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट, लॉन्ग रन में क्या होता है कि जिन फर्म्स को लगता है कि यस कि हम सर्वाइव कर सकते हैं, they will remain in the market, वो मार्केट में रहते हैं। लेकिन जिनको लगता है कि we are not able to face the competition, तो वो मार्केट में से एग्जिट भी कर जाते हैं। क्योंकि जिन फर्म्स को लगता है कि नहीं भाई हम तो लॉसेस सफ़र कर रहे हैं, हमारी जो रेवेन्यू है वो वेरिएबल कॉस्ट से भी कम हो रहे हैं, तो वो एग्जिट हो जाते हैं। अब इसकी वजह से जब हम जनरली देखते हैं, हमने पढ़ा भी था फोर्थ पार्ट में कि हम जब कंडीशन होमोजीनियस कॉस्ट कंडीशन है, आइडेंटिकल कॉस्ट कंडीशन है, तो generally all firms they are earning normal profit, वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करते हैं। लेकिन हाँ, लेकिन जब हेट्रोजीनियस कॉस्ट कंडीशन होती है तो अगर कुछ फर्म्स ऐसी हैं जिनकी कॉस्ट थोड़ी डिफरेंट हो जाती है because of raw material, because of quality, because of labour की वेजेस, उनके पास ये जब हेट्रोजीनियस फैक्टर्स आ जाते हैं तो some firms may earn super normal profit. Otherwise सब फर्म्स जो हैं वो हेट्रोजीनियस कॉस्ट कंडीशन के साथ भी क्या अर्न करते हैं, नॉर्मल प्रॉफिट। ओके बच्चों, तो अब लॉन्ग पीरियड में हमारे पास दो ही कॉस्ट होते हैं। एक होता है एवरेज कॉस्ट, लेकिन ना लॉन्ग रन में है, एक है एवरेज कॉस्ट तो लॉन्ग रन में है तो लैग का हो जाता है, और दूसरा होता है मार्जिनल कॉस्ट, तो लॉन्ग पीरियड में है तो एलएमसी का हो जाता है। ओके बच्चों, लेकिन ये जो आपका एवरेज कॉस्ट कर्व है वो आपके प्राइस को किस फॉर्म में होता है, टेंजेंट की फॉर्म में दिखाई देता है। ओके बच्चों, तो चलो देखते हैं लॉन्ग रन में हमें कैसे प्रोड्यूसर जो है इसका सप्लाई कर्व का नेचर किस तरह से डिसाइड होता है। अब ये एक्स एक्सिस है, अब इस एक्स एक्सिस पे यहाँ क्या डिसाइड करते हैं बच्चों, आउटपुट। ओके, और यहाँ पे है प्राइस, कॉस्ट और थर्ड क्या आता है हिस्सा बच्चों, रेवेन्यू। ओके, अब सपोज प्राइस जो है ये डिसाइड हो गई इंडस्ट्री में, price P by the market forces, price P जो है वो डिसाइड हो गई लॉन्ग पीरियड में, यानी एवरेज रिवेन्यू जो है वो is equal to marginal revenue. लेकिन ये लॉन्ग पीरियड का है, इसके लिए long run average revenue is equal to long run marginal revenue हो गया बच्चों। अब आता है लैग कर्व। अब जब हम लैग कर्व की बात करते हैं तो ये एक फ्लैटर पोजीशन रहता है लैग कर्व। ये लैग कर्व हमें लॉन्ग पीरियड में दिखाई दिया। ओके, अब यहीं से ही आपका जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व है लॉन्ग रन का, मार्जिनल कॉस्ट का, एल एम सी का, एल एम सी का, अब जहाँ से ये गया तो हमने देखा कि ये जो मार्जिनल कॉस्ट मार्जिनल रेवेन्यू को यहाँ टच किया, क्या मिला बच्चों, इक्विलिब्रियम। चलो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, परपेंडिकुलर लाइन, वर्टिकल लाइन। तो एक प्रोड्यूसर ने डिसीजन ले लिया कि I will produce O Q quantity with O P price, क्योंकि मुझे ओ पी प्राइस मार्केट में डिसाइड हो गई है और हर प्रोड्यूसर परफेक्ट कंपटीशन में है price taker, not the price maker. जो प्राइस डिसाइड हो गई उसे मानना ही पड़ेगा। तो इसके लिए ओ पी प्राइस डिसाइड हो गई, ओ क्यू क्वांटिटी डिसाइड हो गई, इक्विलिब्रियम ई आ गया। तो यहाँ पे उसका रेवेन्यू कितना है बच्चों, पी ओ क्यू ई। तो देखो क्वांटिटी, जब हम प्राइस देखते हैं तो प्राइस है ओ पी, क्वांटिटी तो क्वांटिटी है ओ क्यू, और जब हम रेवेन्यू देखते हैं टोटल रेवेन्यू तो पी ओ क्यू ई, ये डिसाइड हो गया। ओके बच्चों, अब इस लेवल पे एक प्रोड्यूसर जो है लॉन्ग पीरियड में जब टेंजेंट की सिचुएशन है तो हेयर प्रोड्यूसर क्या एंजॉय कर रहा है, वो एंजॉय कर रहा है नॉर्मल प्रॉफिट। क्या एंजॉय कर रहा है बच्चों, normal profit. Okay, normal profit. Now ये लॉन्ग रन में एक स्पेशलिटी है कि हर प्रोड्यूसर चाहे वो आइडेंटिकल कॉस्ट कंडीशन में हो या हेट्रोजीनियस में हो, हेट्रोजीनियस में कुछ सिलेक्टेड फ्यू रहते हैं जिनका कॉस्ट मिनिमाइज हो जाता है because of economies of large scale, तो ही may enjoy the super normal profit, otherwise सब जो है वो नॉर्मल प्रॉफिट एंजॉय करते हैं। ओके बच्चों, तो नॉर्मल प्रॉफिट का सिचुएशन जितना आपका प्राइस उतना ही कॉस्ट, तो he is enjoying the normal profit का सिचुएशन। यहाँ पे हमने देखा था बच्चों, क्या देखा था, long run average revenue is equal to long run marginal revenue is equal to long run average cost, average cost के equal long run marginal cost, और आपका सबसे बड़ा प्राइस भी उधर ही। ये आपके लॉन्ग रन का स्पेशलिटी।
सब, यानी प्राइस जितना आपको प्राइस मिल रहा है उतना ही आपको लॉन्ग रन एवरेज रेवेन्यू, उतना ही लॉन्ग रन मार्जिनल रेवेन्यू, उतना ही लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट और उतना ही लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट। ये आपके लॉन्ग पीरियड का स्पेशल पॉइंट सबसे। लेकिन अगर सपोज लॉन्ग पीरियड में अभी बच्चों प्राइस बढ़ गई, अब जब लॉन्ग पीरियड में प्राइस बढ़ जाती है, सपोज प्राइस बढ़ गई, अब प्राइस आपका बढ़ गया, अब जब प्राइस बढ़ गया तो इस लॉन्ग पीरियड में प्राइस रेज होने से ये आपका प्राइस नया आ गया पी वन, ओके, ये जो प्राइस है वो बढ़ गया। सपोज हॉरिजॉन्टल लाइन जो है वो लॉन्ग रन में, long run average revenue 1 is equal to long run marginal revenue 1, okay. Suppose price बढ़ गया, अब यहाँ पे आया आपका नया equilibrium that is E one, okay बच्चों। अब देखो सपोज यहाँ पे आपका प्राइस बढ़ गया, लॉन्ग पीरियड में प्राइस बढ़ गया, तो आप देख रहे हो एक प्रोड्यूसर का जब प्राइस बढ़ेगा तो he will be interested to produce more units. अभी वो ज़्यादा यूनिट्स जो है वो प्रोड्यूस करने का सोचेगा, और जब वो ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस करने का सोचेगा लॉन्ग पीरियड में तो उसे नया आउटपुट मिलेगा एट क्यू वन। अब आपका क्वांटिटी आप देख रहे हो प्रोड्यूसर लॉन्ग पीरियड में ज़्यादा लेवल जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है, क्वांटिटी बढ़ गई। अब ये जो इक्विलिब्रियम का हिस्सा है आप देख रहे हो, ये हिस्सा जो है ये ई और ई वन के बीच में जो उसने कॉस्ट इंकर किया, क्योंकि लॉन्ग पीरियड में उसने क्यू, क्यू वन का क्वांटिटी ज़्यादा प्रोड्यूस किया, उसके लिए जो ये मार्जिनल कॉस्ट उसने ज़्यादा इंकर किया, मार्जिनल कॉस्ट यानी additional cost incur for producing one more unit, तो जितने ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस किए लिए उसके लिए एक्स्ट्रा कॉस्ट इंकर करेगा। यानी फिर से आपका जो सप्लाई कर्व है वो लॉन्ग रन में वो कहाँ से शुरू हो रहा है बच्चों, एवरेज कॉस्ट, ये जो लैग कर्व है उसका मिनिमम पॉइंट, और जो आपका ऊपर जो आप एलएमसी का हिस्सा देख रहे हो, यानी जब तक हम न्यू इक्विलिब्रियम लेवल पे पहुँचे, तो हमें सप्लाई कर्व क्या दिख रहा है, supply curve is the marginal cost curve, supply curve in long run is the marginal cost curve, marginal cost curve above minimum point, Minimum point above, above minimum point को उसका लैग कर्व, लैग कर्व। ये है आपका supply curve in long period. ये लॉन्ग पीरियड का सप्लाई कर्व है बच्चों। That is the supply curve in long run is the marginal cost curve का हिस्सा, लेकिन above the minimum point of lag curve, यानी इस लैग कर्व का जो मिनिमम हिस्सा है, यानी ऊपर का हिस्सा, यानी कितना हुआ, दैट इज ई ई वन, यही हिस्सा है आपका ई ई वन। ये जो हमें दो इक्विलिब्रियम का हिस्सा मिल रहा है ना, दैट इज लैग कर्व का ओरिजिनल इक्विलिब्रियम, जिस पे प्रोड्यूसर ने डिसीजन लिया कि I will produce only O Q unit, क्योंकि मुझे प्राइस मिल रहा है सिर्फ ओ पी, तो उसने स्मॉल क्वांटिटी के लिए डिसीजन लिया। लेकिन जैसे रेवेन्यू बढ़ा पी वन, तो उसने क्या किया, ज़्यादा क्वांटिटी का डिसीजन लिया, यानी ओ क्यू वन। तो जैसे ही क्वांटिटी ज़्यादा हो गई तो आप देख रहे हो उसने एक्स्ट्रा कॉस्ट जो था वो इंकर किया, यानी ये है सप्लाई कर्व। तो supply curve in long run is the marginal cost curve जो अबव आता है minimum point of lag curve. इस लैग कर्व के ऊपर का जो ये हिस्सा है ना बच्चों, that is nothing but it is the supply curve in long run. Clear बच्चों? ये भी क्वेश्चन समटाइम आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन पूरा easy था बच्चों, इजीली आप कवर कर सकते हो। ऑलरेडी हमने देखा है, सिर्फ ध्यान ये देना कि अगर शॉर्ट पीरियड है तो आपका यहाँ पे एवरेज वेरिएबल कॉस्ट टेंजेंट में रहेगा, लैग का ऊपर रहेगा। लेकिन अगर लॉन्ग पीरियड है तो वेरिएबल कॉस्ट को हटा दो, सिर्फ लैग कर्व और एल एम सी कर्व, बस दो कर्व, क्योंकि लॉन्ग पीरियड में हमारी हर कॉस्ट जो है वो वेरिएबल हो जाती है, यानी वेरिएबल कॉस्ट का आपके लॉन्ग पीरियड में गायब, लेकिन शॉर्ट पीरियड में हमें टेंजेंट की पोजीशन में दिखाई देगा। ओके बच्चों, तो ये क्वेश्चन भी बहुत easy था, लेकिन मेन आप ध्यान ये देना कि आप डायग्राम्स ड्रॉ करके देखो। जितना आप डायग्राम्स की प्रैक्टिस करोगे कमांड आपका बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप हर क्वेश्चन जो है इजीली अपीयर कर पाओगे। ओके बच्चों, तो if you like this video you can share with your maximum friends, and if you want my handwritten notes, the link is given in the description box. Thank you.